हेलो गाइस, इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री। इस क्वेश्चन में हमें छह पार्ट्स दिए गए। हर पार्ट के अंदर हमें दो Rational Numbers को मल्टीप्लाई करके प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर यहाँ पर हमें नाइन बाई टू को मल्टीप्लाई करना है माइनस सेवन बाई फोर से। तो यहाँ पर न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से। यहाँ पर नाइन इंटू माइनस सेवन करने पर हमें मिलेगा माइनस सिक्सटी थ्री और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टू फोर ज़ा एट। नेक्स्ट पार्ट के अंदर यहाँ पर हम लोग माइनस नाइन को वन से डिवाइड करके लिख सकते हैं, क्योंकि किसी भी नंबर को अगर हम लोग वन से डिवाइड करेंगे तो हमें सेम ही नंबर मिलता है। तो यहाँ पर अब ये दोनों Rational Number P by Q के फॉर्म में है, तो हम न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। यहाँ पर न्यूमरेटर के अंदर थ्री इंटू माइनस नाइन करने पर हमें मिलेगा माइनस ट्वेंटी सेवन और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टेन वन ज़ा टेन। इसी तरीके से नेक्स्ट पार्ट के अंदर minus six into nine equal हो जाएगा माइनस फिफ्टी फोर और डिनोमिनेटर में आ जाएगा फाइव इंटू इलेवन जो कि इक्वल होता है फिफ्टी फाइव के। यहाँ पर फोर्थ पार्ट बिल्कुल फर्स्ट तीन पार्ट्स की तरह ही है, इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। तो यहाँ पर फोर्थ पार्ट आपके लिए homework है। चलिए फिफ्थ पार्ट देखते हैं। फिफ्थ पार्ट के अंदर यहाँ पर थ्री टू हो जाएगा सिक्स और डिनोमिनेटर में इलेवन फाइव हो जाएगा फिफ्टी फाइव। लास्ट पार्ट के अंदर यहाँ पर थ्री वन थ्री हो जाएगा और थ्री वन थ्री हो जाएगा। माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगी क्योंकि माइनस डिवाइड बाई माइनस प्लस होता है। और यहाँ पर फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव हो जाएगा, तो हमारे पास बच जाएगा वन डिवाइडेड बाई वन जो कि इक्वल टू होता है वन के। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट हो चुका है।
इस पूरे चैप्टर की लेक्चर नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको इस सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप नीचे दिए गए Telegram Channels में ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको क्वेश्चन नंबर फोर देखना है तो आप इस वाले वीडियो में क्लिक कर सकते हो, और अगर आपको इस पूरे चैप्टर की प्लेलिस्ट चाहिए तो आप इस वाले प्लेलिस्ट में क्लिक कर सकते हो।